हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा पाँच के विषय सामाजिक ज्ञान के सप्ताह सात की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि उत्तरी दिल्ली नगर निगम के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है महासागर। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। महासागर किसे कहते हैं? क्वेश्चन है, महासागर किसे कहते हैं? तो बच्चों, इसका आंसर है, पृथ्वी पर सबसे बड़े जल भंडार को महासागर कहते हैं। अंतरिक्ष से देखने पर पृथ्वी कैसी दिखाई देती है? तो बच्चों, अंतरिक्ष से देखने पर हमारी पृथ्वी नीली गेंद की तरह दिखाई देती है। सबसे बड़े और सबसे छोटे महासागर के नाम लिखिए। तो बच्चों, सबसे बड़ा कौन सा महासागर है? प्रशांत महासागर है और सबसे छोटा आर्कटिक महासागर है। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर टू, रिक्त स्थान भरिए। तेल उत्पादन करने वाले देश नामक जहाज से अन्य देशों को तेल भेजते हैं। तो किससे भेजते हैं? टैंकर से या बैंकर से? तो टैंकर से तेल भेजते हैं। दिल्ली में यमुना या गंगा नदी बहती है, तो कौन सी बहती है बच्चों? यमुना नदी बहती है। हमारी पृथ्वी पर प्रथम जीव से आए थे, कहाँ से आए थे? महाद्वीप से या महासागर से? तो प्रथम जीव महासागर से आए थे। नेक्स्ट है, महासागरों में छोटी छोटी वनस्पतियां अपना भोजन बनाते समय क्या छोड़ती हैं? ऑक्सीजन या फिर कार्बन डाइऑक्साइड। तो क्या छोड़ती हैं? ऑक्सीजन छोड़ती हैं। नेक्स्ट है, सागर या समुद्र के ही हिस्से हैं। किसके हिस्से होते हैं? महासागर या महाद्वीप के? तो सागर या समुद्र महासागर के ही हिस्से होते हैं। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री, मिलान कीजिए। बच्चों यहाँ पर हमें मिलान करना है। कंगारू कहाँ पर पाए जाते हैं? ऑस्ट्रेलिया में, तो इसके साथ मैच करेंगे। पेंगुइन कहाँ पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं बच्चों, तो बच्चों ये पाए जाते हैं अंटार्कटिका महासागर में। यहाँ पर बच्चों अंटार्कटिका महासागर होगा। नेक्स्ट है, सबसे लंबी नदी कौन सी है? सबसे लंबी नदी नील नदी है जो कि अफ्रीका में है। आर्मडिला कहाँ पाए जाते हैं? दक्षिण अमेरिका में। अब बच्चों क्वेश्चन फोर है, महासागर खतरे में है। हम इंसानों ने उन्हें कूड़ा डालने का मैदान बना दिया है। हम समुद्री जीवन को बचाने में महासागर के मददगार कैसे हो सकते हैं? तो बच्चों इसका आंसर है, घरों से साबुन का पानी, कचरा, प्लास्टिक आदि को पानी में नहीं फेंकना चाहिए। कारखानों से निकलने वाले प्रदूषित पानी और सीवेज के पानी की उचित व्यवस्था की जानी चाहिए। खेतों में कीटनाशक रासायनिक पदार्थों का कम से कम इस्तेमाल किया जाना चाहिए, क्योंकि जब बारिश होती है तो ये पानी कहाँ पहुँचता है? नदियों में पहुँचता है। और जब नदियों का पानी समुद्र या महासागर में पहुँचता है तो इससे जो महासागर का जल है वो प्रदूषित हो जाता है।
अब है क्वेश्चन नंबर फाइव, अपने आसपास देखें, क्या आपके घर में कोई ऐसी वस्तु है जो हमें समुद्र से मिलती है, उसका नाम लिखिए। तो बच्चों हमें समुद्र से क्या मिलता है? नमक। यदि आपके घर में कोई और ऐसी वस्तु है जो कि हमें समुद्र से प्राप्त होती है तो आप उसका नाम भी यहाँ लिख सकते हैं। नेक्स्ट है बच्चों जीवन कौशल, स्वास्थ्य एवं स्वच्छता। प्यारे बच्चों, हमारे जीवन में स्वास्थ्य और स्वच्छता का बहुत महत्व है। हमारे जीवन में हम कुछ नियमों का पालन करके स्वस्थ रह सकते हैं और वे नियम क्या हैं? हमें प्रतिदिन स्नान करना चाहिए, हमें नहाने के बाद कंघी से बाल बनाने चाहिए, हमें दिन में दो बार दांतों की सफाई करनी चाहिए, हमें साफ धुले हुए कपड़े पहनने चाहिए, हमें खाने से पहले तथा खाने के बाद साबुन से हाथ धोने चाहिए, हमें शौचालय जाने के बाद साबुन से अच्छी तरह से हाथ धोने चाहिए, हमें समय समय पर नाखून काटने चाहिए, हमें खुले में रखे हुए कटे फल या सब्जियां नहीं खानी चाहिए, हमें हरी सब्जियों का अधिक से अधिक सेवन करना चाहिए, हमें फलों और सब्जी को धोकर खाना चाहिए, हमें खाने में अंकुरित दाल को भी शामिल करना चाहिए, हमें स्वच्छ पानी पीना चाहिए, हमें प्रतिदिन व्यायाम या योगा अवश्य करना चाहिए, हमें अपने आसपास सफाई रखनी चाहिए। अब है बच्चों संस्कार शाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। आप जो वास्तव में करना चाहते हैं उसे कभी न छोड़ें। बड़े सपने देखने वाला व्यक्ति सभी तथ्यों के साथ एक से अधिक शक्तिशाली होता है। किसने कहा है बच्चों? अल्बर्ट आइंस्टीन ने। खाना पीना आज आप लेंगे चीकू, कीवी, उबला हुआ आलू, चॉकलेट शेक, बॉर्नवीटा दूध या कोई अन्य भूरे रंग का खाना खाएं या पिएं। खेल में है आज तोता उड़ मैना उड़, अपने परिवार के साथ खेलेंगे सभी बच्चे। दिन की गतिविधि, बड़ों की मदद से परिवार पेड़ तैयार करें। बच्चों आपको पता होगा परिवार पेड़ में आप सभी अपने अपने घर के सदस्यों की फोटो को लगाते हैं या उनकी पिक्चर को ड्रॉ करेंगे। कम से कम तीन पीढ़ियों का, तो उसमें जो पिक्चर्स होंगी कितने लोगों की होंगी, जो आपकी पीढ़ियां हैं तीन, जैसे कि आपके दादा दादी, माता पिता, आप आपके जो माता पिता हैं उनके दादा दादी। तो इस तरीके से आप अपने परिवार पेड़ को तैयार करेंगे। अब है दैनिक दिनचर्या। निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें। प्रतिदिन स्नान करें। खूब पानी पिएं और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.